क्या वेज बिरयानी नाम की कोई चीज़ होती है? आप शेफ़ हैं, आप मुझे बताइए कोई वेज बिरयानी नाम की चीज़ होती है?
वो कहते हैं ना, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। शेफ ऐसे नहीं, ऐसे होना चाहिए। जब ये टेस्ट नहीं आया, कुछ कमी है, कुछ, वो कुछ क्या है भैया वो तो बता दो।
है। है।
लोगों को पता ही नहीं है रोगन जोश होता क्या है। अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ, लखनऊ की बिरयानी बिरयानी नहीं है, वो पुलाव है। उस टाइम के शेफ्स में और आज के शेफ्स में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो मुझे मौका मिला ना अगर पाकिस्तान जाने का, तो मैं पाकिस्तान ज़रूर जाना चाहूँगा।
हाँ।
कोविड के बाद स्टाफिंग ढूंढना एक कंसल्टेंट के लिए आज की तारीख में सबसे मुश्किल है। जो लोग उस टाइम पंद्रह हज़ार रुपये लेता था, आज उसकी डिमांड होती है बीस हज़ार रुपये या बाईस हज़ार रुपये। जिस दिन दिल ना हो ना काम करने का, उस दिन आओ मत।
हम्म।
जहाँ बारह लाख या तेरह लाख लगा रहे हो, वहाँ एक लाख चौदह लाख लगा लो, but open a take away counters, don't open a cloud kitchen.
ठीक। Anirudh ji, thank you for coming.
Thank you sir for inviting me.
और मुझे ये लगता है कि आपका एक्सपीरियंस हमारे व्यूअर्स के बड़ा काम आने वाला है। लेकिन जो सबसे बड़ी मेरे लिए इस वक्त कन्फ्यूजन है वो ये है कि मैं आपको बुलाऊं क्या? शेफ़ बुलाऊं, रेस्टोरेंट कंसल्टेंट बुलाऊं, ट्रेनर बुलाऊं या रेसिपी डेवलपर बुलाऊं? कौन हो आप?
देखो, अगर मैं ये बात, आपने जो क्वेश्चन तो थोड़ा सा टेढ़ा है आपका, बट uh, रहूँगा तो मैं शेफ़ ही, मरते दम तक शेफ़ रहूँगा।
अच्छा। हम्म।
और uh, ये जो शेफ़ कोट है ना, ये कपड़ा नहीं है, ये लिबास नहीं है, ये हमारा दिल है, ठीक है।
हाँ। हाँ।
ये कमाया कपड़ा जो है ना, पैसे से ख़रीदा जाता है, ये पैसे से नहीं ख़रीदा हुआ, बट इसको हमने कमाया है।
कमाया है।
तो आप मुझे शेफ़ ही बुलाओ तो अच्छा है।
और फ़र्क भी पूछूंगा, एक शेफ़ और रेसिपी डेवलपर में क्या फ़र्क होता है?
देखो, दोनों एक ही हैं देखा जाए तो।
अच्छा। हम्म।
शेफ़ का जो काम है वो आता है कि आप किचन को कैसे मैनेज करते हो, ठीक है, आप लड़कों को कैसे मैनेज करते हो, ये शेफ़ का काम है।
हम्म। अच्छा, ये शेफ़ का काम है। अच्छा।
आप इंग्रेडिएंट्स को कैसे मैनेज करते हो, आप रेसिपी कैसे मैनेज करते हो।
हम्म हम्म।
रेसिपी डेवलपर वो हो गया, एक शेफ एक शेफ़ ही है जो कि वो रेसिपी डेवलपर बन सकता है।
अच्छा।
आप बिना शेफ़ हुए आप रेसिपी डेवलपर नहीं बन सकते, आप इनोवेशंस नहीं कर सकते।
ठीक है।
हाँ ठीक है, मैं मानता हूँ आजकल होम शेफ्स वगैरह सब हो गए हैं, इनोवेशंस हो रही हैं, मैं अपना बाप दादा की जो रेसिपीज़ हैं वो दोबारा थोड़ा थोड़ा आ रही हैं, but chef is one who can manage the kitchen, who can train the kitchen, who can be a recipe developer.
हम्म ओ वाह, रेसिपी डेवलपर की बात आई, क्या आपने सोचा था कि आप देखोगे ओरियो के पकोड़े, फैंटा वाली मैगी? कभी आपने सोचा था अपनी प्रोफेशनल लाइफ में कि मुझे ये देखने को मिलेगा?
देखो ऐसा है <laughs> क्वेश्चन में इसमें मैं क्या बोलूँगा कि इनोवेशंस हैं, ठीक है।
हाँ।
अब मैं किसी की इनोवेशन को बुरा नहीं बोलूँगा, चाहे जो भी है, चाहे वो फैंटा के का की मैगी है या ओरियो के पकौड़े हैं या चाउमीन का समोसा है, ठीक है।
हम्म। हम्म। हाँ।
पहले तो चाउमीन का समोसा है, ठीक है, फिर उसके बहुत कॉमन हो गया, फिर चिली पनीर समोसा भी आ गया।
हम्म। वो तो बहुत कॉमन हो गया, बहुत कॉमन। हाँ।
ये सब चीज़ें है देखने में तो देखो वियर्ड है, खाने में मैंने तो कभी बनाया नहीं, मैं इसलिए मैं कुछ कमेंट नहीं कर सकता।
हाँ। मतलब कभी कोशिश भी नहीं की कि ये भाई मैंने ओरियो का देखा, मैं बना के तो देखूं होता क्या है।
ना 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 नहीं, देखो मीठा और नमकीन, ठीक है ना, उसका कॉम्बिनेशन है।
हाँ।
जहाँ तक मैं सोचता हूँ कि अंदर तो जाएगा, मगर एक बार बंदा ज़रूर ट्राई करेगा, बाद में नहीं खाएगा। बिकॉज़ क्या है, जब हम कोई मीठा बनाते हैं, सपोज फॉर एग्जांपल कभी ट्राई करना, एक बहुत छोटी सी ट्रिक दे रहा हूँ मैं इस पॉडकास्ट में आपको, कुछ भी मीठा बनाओ, चाहे आप हलवा बनाओ, चाहे आप खीर बनाओ, चाहे मालपूड़ा बनाओ, एक चुटकी नमक डाल देना उसके अंदर, सिर्फ एक चुटकी।
हम्म। अच्छा,
वो एक चुटकी जो है ना, बहुत ज़बरदस्त काम करेगी।
तो मुझे पता लग जाएगा कि मुझे इनोवेशन करने चाहिए या नहीं करने
नहीं करनी चाहिए। और उसमें क्या होता है कि टेस्ट, नमक जो है टेस्ट एनहेंस करता है। आप दुनिया भर के मसाले डाल दो खाने के अंदर, ठीक है, आप धनिया भी डाल दो, मिर्ची भी डाल दो, अदरक भी डाल दो, लहसुन भी डाल दो, सब कुछ डाल दो, एक नमक मत डालो बस।
हम्म। हम्म।
क्या आपको खाना अच्छा लगेगा?
नहीं लगेगा, नहीं आएगा।
क्या आपको टेस्ट आएगा? The most important thing in your food is salt.
हाँ।
आप मीठा एक दिन खा लोगे, दो दिन जब व्रत होते हैं लोगों के, एक दिन खा लोगे, दो दिन खा लोगे, तीन दिन खा लोगे, चौथे दिन कहोगे नहीं यार नमक चाहिए, बॉडी को नमक की ज़रूरत है, सोडियम क्लोराइड चाहिए ही चाहिए।
हम्म। सही बात है, चाहिए चाहिए।
It's the most important ingredient in the kitchen, the salt.
hmm.
इसलिए मैं कभी सॉल्ट नहीं बोलता, द सॉल्ट,
द सॉल्ट, अच्छा
ठीक है ना। सॉल्ट बहुत ज़रूरी है खाने के अंदर।
ठीक।
तो वो जो मीठा और नमकीन का जो कॉम्बिनेशन मैं सोच रहा हूँ, मैं एक बार बना के देखूंगा, अब आपने मुझे बोला है तो देखते हैं कैसे बनते हैं, कि क्या उसका आ, क्या कहते हैं, क्या उसका रिजल्ट निकलेगा।
एक शेफ, एक शेफ कैसे, कोई अगर कोई शेफ बनना चाहता है, प्रोफेशनल शेफ बनना चाहता है, वो कैसे बन सकता है?
देखो, सबसे पहले तो उसके अंदर खाना बनाने का पैशन होना चाहिए।
ठीक।
अगर पैशन नहीं है तो आपको इस इंडस्ट्री के अंदर एंटर करने का कोई हक नहीं है।
हाँ।
सबसे पहली चीज़ है पैशन। फिर उसके बाद आजकल कई डिग्रीज़ हैं, कई मैं अपना डिप्लोमाज हैं।
हम्म। हम्म।
पहले हमारे टाइम पे तो डिप्लोमाज ही होते थे, हमारे टाइम पे डिग्रीज़ नहीं होती थी।
अच्छा, डिग्रीज नहीं होती थी।
तो तीन साल का डिप्लोमा हो गया या दो साल का डिप्लोमा हो गया या एक साल का डिप्लोमा किया और इंडस्ट्री के अंदर घुस गए।
हमारे टाइम पे डिप्लोमाज ही होते थे, डिग्रीज तो बाद में निकली।
हम्म हम्म हम्म।
तो मैंने खुद जो है अपने आप मैंने डिप्लोमा ही किया हुआ है, मैंने सिटी एंड गिल्ड से डिप्लोमा किया हुआ है लंदन।
अच्छा।
हाँ, तो बाकी जो है आजकल तो बहुत कुछ है, बहुत स्कूल्स हैं, बहुत कॉलेजेस है, because I am a lecturer also.
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो मैं जो है कई जगह लेक्चर्स देने जाता हूँ और अभी परसों ही मेरा लेक्चर था।
हम्म।
तो वही चीज़ है कि हमें जो है सबसे पहले चीज़ आती है पैशन। अगर खाना बनाने का पैशन है तो आप शेफ़ बन ही जाओगे।
आप खुद शेफ़ हैं, कभी मौका मिला हो किसी नामी गिनामी शेफ़ का खाना आपने खुद खाया हो, मतलब जो सेलिब्रिटी शेफ़ जिसको कहते हैं ना, ऐसा किसी का खाया हो और आपने कहा हो यार आप नाम मत लेना, लेकिन मैं ये जानना चाहूँगा कि ये जो सेलिब्रिटी शेफ़ होते हैं ये सच में जो इनका खाना स्वाद होता है या सिर्फ ये इनमें टैलेंट होता है, ये अच्छे से अपने आप को प्रेजेंट कर पाते हैं?
बहुत ट्रिकी क्वेश्चन पूछा है आपने, हैं? देखो खाया तो है, वो एक पंजाबी च कहावत हैगी है, ना मूंह ना मत्था ते जिन पाड़ो लत्था।
अच्छा।
ते देखो वो है कि I will not take I will not take the name, ठीक है।
हाँ मैं वो तभी कह रहा हूँ, नाम नहीं लेना आपने।
और कॉम्बिनेशन बड़ा अजीब था, रोगन जोश विद मैश पोटैटोज,
हम्म। अच्छा,
नाम ही गलत है,
तो मतलब कहीं बाहर से ही आए होंगे वो, कहीं बाहर ही देखा होगा मैश मैश पोटैटो कहीं बाहर से ही।
है मैश पोटैटोज, हाँ नाम गलत है, टेस्ट गलत है।
हम्म। हम्म।
अगर आप उसका नाम आलू गोश्त रखते हैं ना तो हम मान सकते थे हाँ आज ये रेसिपी का नाम अच्छा है।
हाँ। हाँ।
रोगन जोश विद मैश पोटैटोज, यार क्या कॉम्बिनेशन हुआ।
चलो ये तो नाम की बात हुई, टेस्ट की बात।
Mash potatoes was good but rogan josh was not rogan josh, it was just a mutton curry.
आ,
Mutton curry लोगों को पता ही नहीं है रोगन जोश होता क्या है, लोग रोगन जोश कर करके बेचते रहते हैं।
सही बात है।
अब रोगन जोश में गिनती के चार मसाले यूज़ या पांच मसाले यूज़ होते हैं, जो भी टेस्ट होता है उसके पीस के अंदर होता है, उसके अंदर ग्रेवी होती ही नहीं है ऑथेंटिकली अगर हम जाते हैं तो।
हाँ। ग्रेवी होती नहीं है। सही बात है, सही बात है।
अब मटन करी को सबने रोगन जोश करके बेचना शुरू कर दिया, तो हमने भी मेन्यूज़ के अंदर रोगन जोश डालना शुरू कर दिया। बट हमें खुद महसूस होता है, जिनको पता है कि रोगन जोश है क्या, उनको महसूस होता है कि भाई हम किसी न किसी रेसिपी के साथ गलत कर रहे हैं।
हम्म। अब जैसे आपने बताया मेन्यू की बात हो रही है, तो रेस्टोरेंट इंडस्ट्री भी मैं खुद मैं ब्लॉगिंग करते करते मैंने बहुत देखा है कि बड़ी सारी चीज़ें चेंज हुई हैं। आप तो हमारे से भी पुराने हो, बहुत कुछ इंटरनल बहुत सारी चीज़ें आपको पता है। एटीज़, नाइन्टीज़ और अब जो रेस्टोरेंट है, इनमें क्या फ़र्क आ चुका है अब?
सबसे पहले तो डाइनिंग का फ़र्क आ गया।
हम्म।
पहले चलते थे fine dines with the silver dining चल रही है और प्रॉपर uh, सब चीज़ अच्छी तरह से, मतलब उसके साथ में चार स्टूअर या उस उस टाइम पे कहते थे बैरे, चार, हाँ चार बैरे होने चाहिए साथ में, है ना।
अच्छा। अच्छा, बैरे कहते थे, सही बात है। हाँ।
अब आज की तारीख में चलता है C D R, that means casual dining.
अच्छा।
आपके पास टेबल पे ही कैडी पड़ी है, उसी में चम्मच लगा हुआ है, उसी में नैपकिन्स लगे हुए हैं।
हम्म।
आपने ऑर्डर किया, खाना आया, अपने आप अपनी सर्विस खुद कर लो, ठीक है।
हाँ।
बट उस टाइम पे क्या होता था, सिल्वर प्लेटिंग है, आपका अपना डेजर्ट का स्पून अलग है, आपका क्या कहते हैं मेन कोर्स का स्पून अलग है, फोक अलग है, पानी का ग्लास अलग है, वाइन का ग्लास अलग है, डेजर्ट प्लेट अलग है।
हम्म।
तो वो भी एक टाइम था। वो टाइम में मैं कहूँगा कि वो टाइम जो था कलिनरी का एक बहुत ही अच्छा, मैं भी क्योंकि मैंने भी जो इंडस्ट्री ज्वाइन की 2000 में ज्वाइन करी है, उस टाइम तो मैं भी बच्चा ही था नाइन्टीज़ के अंदर।
हम्म।
तो जो मेरे सीनियर्स मुझे ने मुझे बताया, मैं वही चीज़ आपको आज बता रहा हूँ। उस टाइम की सर्विस में और आज की सर्विस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। सेम उस टाइम के शेफ्स में और आज के शेफ्स में ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
अब हम ट्वेंटीज़ की बात कर रहे हैं, पेंडेमिक के बाद और भी बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई हैं या सेम ही सब चल रहा है?
नहीं नहीं सर, बहुत कुछ चेंज हो गया।
हम्म।
सबसे पहले तो बंदों को जीना आ गया
हाँ।
कि कौन दुख में साथ देने वाला है, कौन सुख में साथ देने वाला है। नंबर एक, अगर हम इंडस्ट्री से बात करते हैं, origination of the ghost kitchens, यानी कि Cloud Kitchens कह लीजिए या डार्क किचन्स कह लीजिए, वो वाकई में घोस्ट ही है।
हम्म। हम्म।
उस टाइम पे इसलिए चला बिकॉज कोई बाहर निकल सकता नहीं था, लोगों को बाहर की क्रेविंग होती थी खाने की, तो लोगों ने कहा चलो यार हम घर से ही खाना बनाना चालू कर देते हैं। और this was the origin of home chefs, cloud kitchens.
Home chefs, cloud kitchen.
Covid ने ही इन चीज़ों को प्रमोट कर दिया, और मैं कहूँगा प्रमोट किया अच्छी बात है, बहुत कुछ उससे हमें भी सीखने को मिला। ये नहीं कि हमें सीखने को नहीं मिला, हमें भी बहुत कुछ सीखने को मिला है इससे। हमें भी कई कई जगह की डिशेस पता लग गई, हमें भी पता लगता है कि भाई आ, आपका कई लॉस्ट रेसिपीज़ पता लग गई। Being an R and D, doing R and D's, research and development, मैं बहुत आर एन डी करता हूँ खाने के ऊपर।
हम्म।
आर एन डी डेवलपर होने के लिए की वजह से मुझे भी बहुत कुछ पता लग गया। पान गोश्त, आपने शायद नाम ही नहीं सुना सुना होगा।
नहीं सुना।
है, अपना एक डिश है आपका अंबिया गोश्त का सालन, ये तो मेरी वीडियो में भी है।
अच्छा।
अंबिया गोश्त का सालन है, पान गोश्त है, फिर दौरा तफरी है, और कई चीज़ें ऐसी हैं जो कि मुझे पता, मतलब इन आ, पता लगी। एक और नाम बताता हूँ आपको, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया रेसिपी है, पानी की तलियत।
हम्म। पानी की तलियत, नाम ही बड़ा इंटरेस्टिंग सा लग रहा है।
पानी की तलियत है क्या वो?
अच्छा।
कुछ गेस?
पानी की तलियत, कुछ फ्राइड सा ही साउंड कर रहा है।
है तो फ्राइड, फ्राइड प्लस ग्रेवी है, जो मतलब बहुत सेमी ग्रेवी है, है और फिश, पानी की तलियत।
हम्म। हम्म। अच्छा। वाह, अच्छा नाम ही इतना इनोवेटिव सा है।
इनोवेटिव है कि चीज़ ही बिल्कुल अलग है, वो हट के चीज़ है।
हम्म।
ऐसी कम से कम नहीं तो जब मैंने अब तक ना मानो आप, कम से कम नहीं तो डेढ़ सौ से दो सौ रॉस्ट रेसिपीज़ के ऊपर रिसर्च की है, और जो मेरे पास आज की तारीख में है।
रिसर्च की। और आप जैसे देखिए रेस्टोरेंट्स को भी हेल्प करते हैं उनको इस्टेब्लिश करने में।
बिल्कुल, I am a food consultant.
हाँ, तो उसमें क्या-क्या चीज़ कवरेज होती है? क्या आप एक, आप अगर सपोज़ किसी को अपनी सर्विस भी दे रहे हो तो एक ऑब्वियसली कई बार ऐसे लोग आते होंगे, मेरे ख्याल से ज़्यादातर ही आते होंगे जिनको फूड का ज़ीरो, ज़ीरो भी नहीं पता होता होगा शायद, ठीक है, लेकिन वो उनके पास पैसा है, वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो ऐसे लोगों को आप कैसे, क्या प्रोसेस रहता है, कैसा हेल्प करते हो आप?
देखिए, सबसे पहला जो प्रोसेस आता है ना, उनसे बात करके उन्हें पता लग जाता है कि बंदे को नॉलेज कितनी है।
हम्म।
फिर उसके बाद बात आती है, क्या कहते हैं कि हम सबसे पहला प्रोसेस आता है इसके अंदर मेन्यू प्लानिंग।
हम्म।
मेन्यू बनेगा, मेन्यू बनने के बाद ही किचन प्लानिंग होगी। किचन प्लानिंग के बाद फिर इलेक्ट्रिकल्स हो जाता है, प्लम्बिंग हो जाती है, ड्रेनेज हो जाती है।
हम्म।
फिर उसके बाद जो प्रोसेस आता है, फिर आता है स्टाफिंग का, जो कि सबसे टीडियस प्रोसेस है।
अच्छा। हम्म।
कोविड के बाद स्टाफिंग ढूंढना एक कंसल्टेंट के लिए आज की तारीख में सबसे मुश्किल है कि स्टाफ ही नहीं है, और जो है उनकी डिमांड्स अलग है,
हम्म। आ, डिमांड।
क्योंकि कई लोगों ने कोविड के बाद अपने काम चालू कर दिए और स्टाफिंग जो है वो बहुत रिड्यूस हो गई है।
हम्म, हम्म, हम्म।
जो लोग उस टाइम पंद्रह हज़ार रुपये लेता था, आज उसकी डिमांड होती है बीस हज़ार रुपये या बाईस हज़ार रुपया।
हम्म।
आप ये यहीं से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना इंक्रीमेंट हो गया, थर्टी टू फोर्टी परसेंट का इंक्रीमेंट हो गया।
सही बात है।
वही चीज़ आज की तारीख में रेस्टोरेंट्स के लिए, होटल्स के लिए नेगेटिव है,
अच्छा।
इंक्रीमेंट ऑफ द सैलरीज.
हम्म।
यही चीज़ें जो हैं। और साथ में अब कंसल्टेंट्स, बीइंग अ कंसल्टेंट, मैं कंसल्टेंट्स का दुख जानता हूँ, तो हम लोग जो है स्टाफिंग होने के बाद फिर उसके बाद होते हैं ट्रायल्स, ट्रायल्स के बाद होता है लॉन्च।
हम्म।
ये एक प्रॉपर प्रोसेस है कि हम जब भी कोई प्रोजेक्ट लेते हैं तो उसमें ये पाँच या छः प्रोजेक्ट चीज़ें हैं जो कि सबसे पहले होती हैं, उसके बाद ही आगे का प्रोसेस चालू होता है।
हम्म। अच्छा। आगे का प्रोसेस। और अ, जैसे टेस्ट की बात देखूँ मैं, हम दिल्ली बैठे हैं, मैं दिल्ली की बात करूँगा। ये कैसे डिसाइड की जाती है कि इसका टेस्ट ऐसे रखा जाएगा? जैसे मैं अगर वेस्ट दिल्ली के किसी रेस्टोरेंट में खाना खा रहा हूँ, वहाँ का जो खाने का फ्लेवर आ रहा है और वही मैं जाके अगर जीके में साउथ दिल्ली में खाऊंगा उसका फ्लेवर अलग हो जाता है। तो ये कैसे आप डिसाइड करते हो? एरिया वाइज ये रहता है कि भाई हम वेस्ट दिल्ली हैं तो ऐसे लोगों को ऐसा पसंद आता है, साउथ दिल्ली ऐसा है, सीपी में ऐसा सर्व करेंगे।
इसका ना दो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा इसके लिए। सबसे पहली बात आती है, हर दस किलोमीटर के बाद पानी चेंज हो जाता है,
अच्छा।
चाहे वो दिल्ली है, चाहे वो बैंगलोर है, चाहे वो आपका हरियाणा है या नोएडा है, जो भी है।
हम्म। हम्म।
दस किलोमीटर के बाद पानी का चेंज है। पानी के चेंज से खाने का चेंज, टेस्ट में भी फ़र्क आ जाता है।
अच्छा।
लोग कहते हैं कि पानी के अंदर स्वाद नहीं होता, पानी ही है जो स्वाद बढ़ाता है,
हम्म। स्वाद बढ़ाता है। तभी कहते हैं, देखो अमृतसर की चीज़ें होती है, वो कहते हैं जो अमृतसरी कुलचा है वो अमृतसर में ही स्वाद आएगा, यहाँ आएगा ही।
वो अमृतसर में ही बन सकता है, यहाँ पे नहीं आएगा।
तो वो यही लॉजिक है उसके पीछे।
वही सबसे बड़ा लॉजिक यही है। पंजाब, पंजाब जहाँ पांच नदियाँ बहती हैं वहाँ पे, और अमृतसर वहाँ का जो है अपना कहेंगे ना ताज है, खाने के मामले में भी और वैसे भी।
पंजाब। हम्म हम्म।
अमृतसर में मैंने कई प्रोजेक्ट्स किए हैं अपने, और अमृतसर जो है एक गुरुआं दी नगरी है साडी, तो और वाकई में बहुत खाने के मामले में नंबर वन है।
हम्म। और मैंने वहाँ का देखा है कि मसालों की बात करूँगा, अगर कंपैरिजन करूँ दिल्ली से, इवन वहाँ पंजाब में भी अगर मैं अमृतसर का कंपैरिजन लुधियाना से भी करूँगा तो उनकी प्रिपरेशन का स्टाइल अलग है, उनके मसाले का स्टाइल अलग है। तो आपने जैसे कहा कि हर दस किलोमीटर शायद वही रीज़न है कि टेस्ट बदल जाता है।
आप अमृतसर, आप लुधियाना की बात करो, मैं करूँ, आप, आप अमृतसर से ब्यास आ जाओ, या अमृतसर से करतारपुर आगे चले जाओ, या आप बटाला चले जाओ, चालीस किलोमीटर है बटाला वहाँ से, टेस्ट में फ़र्क है।
हाँ। हम्म। हम्म। टेस्ट का फ़र्क आ जाता है।
मैं एक रेसिपी अमृतसर में डेवलप करी है, सेम रेसिपी मैंने बटाला में रेसिपी डेवलप करी है, खाने में टेस्ट में टेस्ट में फ़र्क है।
हम्म। फ़र्क है। तो आपको उसके अब जैसे जिन बहुत सारे ब्रांड्स ऐसे होते हैं, एक उन्होंने दिल्ली खोला, एक कोलकाता खोलेंगे, एक मुंबई खोलेंगे, एक किसी और सिटी, तो मतलब हर सिटी के हिसाब से आपको रेसिपी पे वर्क करना पड़ता है।
हमें बिल्कुल बिल्कुल हर खाली मेन्यू बनाना एक कंसल्टेंट का काम नहीं है।
हम्म।
कंसल्टेंट्स क्या करते हैं, उन्होंने लड़के हायर किए होते हैं, वो लोग भेज देते हैं, बट मैं पर्सनली हर कंसल्टेंसी पे पर्सनली ध्यान देता हूँ, खड़ा होकर रेसिपी सर्च करवाता हूँ, खुद खड़ा होकर बना कर दिखाता हूँ, लड़कों को ट्रेन करता हूँ और फिर वहाँ से निकलता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसमें इसमें मुझे भी तकरीबन एक कंसल्टेंसी में दस से पंद्रह दिन लग जाते हैं।
ठीक है। अब मैं एक अपना ही ऐसे एक्सपीरियंस करता हूँ, रिव्यूज़ वगैरह करते हैं, ठीक है। नॉर्मल Street Food की बात करूँगा, मैंने एक जगह खाना खाया, उनका जो अ, जो लड़के थे बनाने वाले, उसने एक चीज़ बना के दी मुझे खाने को लिए, ठीक है। जो उनका हेड शेफ़ था वो कहते पाजी ये ट्राई करो। मैंने ट्राई की, मैं कहा पाजी इसमें ना कुछ मज़ा नहीं आया। वो उन्होंने वही प्लेट उठाई, हार्डली पाँच मिनट लगाए, वापस लाए, कहते पाजी अब खाओ। वो मैंने खाया, ज़मीन आसमान का फ़र्क।
यही चीज़ है।
तो ये एक्सपीरियंस है या फिर दिल से नहीं बनाई गई चीज़, क्या रहता है इसमें?
देखो, मैं ना लड़कों को एक चीज़ बोलता हूँ किचन में, जिस दिन दिल ना हो ना काम करने का, उस दिन आओ मत।
हम्म। हाँ।
खाना हमेशा बड़े प्यार से बनाया जाता है। एक शेफ़ के लिए उसका खाना खाना जो है उसका बच्चा है।
हम्म।
जैसे हम बच्चों को पालते हैं ना, वैसे ही हम खाना बनाते हैं।
तो लेकिन आ, आपने कह दिया कि भाई आना नहीं। अब देखो सबके बैकग्राउंड में आप ठीक है, आपका हाथ यहाँ चल रहा है, दिमाग, लेकिन होता है कि दिमाग पीछे कहीं और चल रहा है, सबके घरों में प्रॉब्लम्स होती हैं।
हाँ, वो वो चीज़ एक है। हाँ
हाँ, एक लेकिन एक टाइम होता है रेस्टोरेंट में, एक पीक आवर्स होते हैं कि भाई आ रहा है, आने से पहले भाई इवन रेस्टोरेंट में जो आप टेबल पे भी बैठे हो ना, वो मैनेजमेंट ऐसी होती है खाओ और निकलो ताकि चार बंदे और आके बैठें।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस सिचुएशन में आप कैसे एजुकेट करते हो कि भाई ये कैसे हैंडल करना है इतना प्रेशर?
देखिए, इसमें अब ग्रेवीज हमारे पास होती हैं बनी हुई, हम ग्रेवी से ही सब कुछ पैन पे सेट होता है।
हम्म। अच्छा।
ये नहीं कि हमने पहले बना के रख दिया, बटर चिकन पहले बना के रख दिया या कढ़ाई चिकन पहले बना के रख दिया, दाल मखनी पहले बना के रख दी, सेट करके नहीं रखते हम लोग।
हम्म। अच्छा।
हम लोगों के पास ग्रेवीज होती हैं और हम लोग मैनेज करके रखते हैं कि हमें पता है, एक आइडिया हो जाता है शेफ़ को कि आज संडे है या आज सैटरडे है, हमारा इतना एवरेज निकलेगा।
हम्म। हम्म। निकलेगा।
क्योंकि जैसे जैसे रेस्टोरेंट में उसको टाइम बीतता जाता है ना, तो वैसे वैसे उसको आइडिया हो जाता है।
हाँ, वो आजकल वैसे ही कंप्यूटराइज है, उसको पता है कि भाई पिछले संडे मेरी कितनी दाल बिकी थी, छुट्टी वाले दिन कितनी बिकती है, वो अब सब सामने रिकॉर्ड होता है।
हाँ सब, हाँ वो उसी हिसाब से, हाँ बिल्कुल बिल्कुल एक बैलेंस रहता है हम लोगों के पास रेस्टोरेंट्स के अंदर।
हम्म।
और एक और राज बता देता हूँ, दाल मखनी जब भी हो ना, एक दिन पुरानी ही पसंद अच्छी लगती है।
मैं आपको बताता हूँ, आपने ये चीज़ बोली ना, हम घर में बनाते थे, मम्मी क्या करती थी, दाल जो बची है वो हम फ्रिज में रख देते थे।
हाँ। हम्म।
फ्रिज में रखते, नेक्स्ट डे मॉर्निंग में एक पतले करारे पराठे बनाती थी मम्मी, पतले, और दाल को गर्म भी नहीं करती थी, ठंडी दाल के साथ।
हाँ। ठंडी दाल के साथ।
वो एक्सपीरियंस मतलब, और वही चीज़ मैं जब रेस्टोरेंट में देखता हूँ कि भाई आज अगर कोई कस्टमर देखेगा कि भाई ये तो फ्रिज में से इसने दाल निकाली गर्म करके मुझे दे दी है, वो वो कहेगा बासी है।
कुछ चीज़ें कुछ चीज़ें हैं, मैं आपको बताता हूँ, कुछ चीज़ें हैं जो बासी अच्छी लगती हैं।
सेम विद साग। हम्म।
नंबर एक दाल मखनी, नंबर दो मटन करी, नंबर तीन आपका साग, नंबर चार सरसों अपना ये आ, कड़ी।
हम्म। अच्छा। साग, कड़ी, अच्छा।
ये जितनी जितनी बासी होंगी मैक्सिमम दो दिन, जितनी बासी दो दिन तक बासी हो जाएंगी ना, फिर आप खाओ, इसका टेस्ट और एनहेंस हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हाँ।
इसका रीज़न क्या है?
अच्छा, एनहांस हो जाएगा।
यस, इसका रीज़न है बिकॉज मटन तो आपने पका लिया, फॉर एग्जांपल मटन आपने पका लिया, पका करके रख दिया, ठीक है, मसाले अभी उसके अंदर रच रहे हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा, तो लेकिन वो ग्रेवी फिर गाढ़ी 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 सूखती जाती है।
वो तो हमारे हाथ में है कि कैसे खेलना है ग्रेवी के साथ, वो एक शेफ़ खेलता है कि उसको कैसे खेलना है।
अच्छा। हाँ। ठीक है।
मगर जो पीस के अंदर आपको उसका टेस्ट आएगा ना, वो आपको अलग ही रहेगा, बिल्कुल डिफरेंट ही रहेगा बिल्कुल।
हम्म। अलग ही रहे। अच्छा।
आप कभी ट्राई करना घर पे मटन बनाना, उसको आप डीप फ्रीज कर देना, उसको थॉ करना, बाद वैसे थॉ करना, ये नहीं कि आपने गैस के ऊपर रख दिया ठंडे वाले को ही और उसके बाद उसको पकाया गर्म, वो नहीं करना आप, उसको थॉ करना है, फिर उसको गर्म करना है, फिर खाना है।
हाँ। ठीक है। ठीक है। हम्म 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 हम्म, फिर खाना।
ट्राई करना है ये चीज़, आपको खुद ब खुद पता लग जाएगा डिफरेंस।
ठीक है। ठीक है। साग का तो ऐसा होता था, मम्मी ने सर्दियों में एक ही हफ्ते एक ही बार बना के रख देते थे, बड़ी सी पतीली हमारे फ्रिज में रहती थी, रोज भाई सुबह खाना दोपहर को खाना निकालना, उसको तड़का लगाना, सर्व करते जाना, और वही होता था, जितना पुराना होता जाता था उतना स्वाद।
बना के, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल सब बिल्कुल उतना अच्छा होता, उतना अच्छा होता जाता था। आज के आज भी कई कंपनीज ऐसी हैं, कंपनीज कह रहा हूँ, कई घर ऐसे हैं जो पूरे साल का साग स्टोर करके रखते हैं। मैं इनमें से एक दो लोगों को जानता हूँ, पूरे साल का साग।
पूरे साल का इतनी लाइफ होती है साग की।
सर आपने ठंडा किया, ठंडा करने के बाद आपने पैकेट्स बनाए, पैकेट्स बना के आपने उसको डीप में डाल दिया, आपका एक साल तक कुछ नहीं होगा।
हाँ। हम्म। हम्म। बस मेन है कि नमक नहीं डालना या कुछ नमक मत डालें।
नमक नमक मत नमक मत नमक नमक जो है बेसिकली एक प्रिजर्वेटिव है, कुछ नहीं होगा उसको, कुछ नहीं होगा।
अच्छा। अच्छा, उसको कुछ नहीं होगा।
आप उसको बना करके रख दो और एक साल तक खाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अच्छा जी।
यस।
वाह।
और ये जो चीज़ है आजमाई हुई है मेरी, हम बिल्कुल ये ध्यान रखना कि बिल्कुल ठंडा हो जाना चाहिए।
हाँ। हाँ समझ गया मैं, डीप फ्रीजर में, क्योंकि अ, हाँ।
हाँ, ये सबसे बड़ी चीज़ है कि आपका ऊपर से लेकर नीचे तक साग एक जैसा ठंडा हो जाए।
ठंडा हो जाए।
फिर आप उसको रख दो पैकेट्स बना करके और आप उसको स्टोर कर दो डीप में, फिर आप देखो उसको एक साल तक खाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसकी गारंटी मैं देता हूँ।
वाह। सर अब मैं ये भी देखता हूँ कि मैं भी इवन जाता हूँ किसी रेस्टोरेंट में, हाइजीन का बड़ा ध्यान रखा जाता है, तो आप कैसे एजुकेट करते हो कि सारा कुछ देखो शेफ़ के ऊपर होता है या कोई और भी होता है कि जो हाइजीन का क्वालिटी का कंट्रोल रखने वाला, कि आप क्या एजुकेट करते हो कि हर चीज़ टिप टॉप रहे?
देखिए, अगर हम बड़ी प्रॉपर्टी की बात करते हैं, फॉर एग्जांपल किसी होटल के किचन की बात करते हैं, वहाँ के हाइजीन स्टैंडर्ड्स अलग होते हैं, और अगर हम एक रेस्टोरेंट की बात करते हैं वहाँ के हाइजीन स्टैंडर्ड्स अलग होते हैं।
हम्म।
होटल्स के अंदर क्या होता है, हर जगह किचन सुपरवाइजर्स होते हैं जो कि इस चीज़ों का ध्यान रखते हैं। आज की तारीख में अगर हम रेस्टोरेंट्स में जाते हैं तो रेस्टोरेंट्स में कोई भी जो है किचन सुपरवाइजर्स नहीं रखता है। और हाइजीन के लिए सबसे पहले जो ज़रूरत है वो है आपके FIFO, first in first out.
अच्छा। अच्छा।
जो चीज़ पहले पड़ी है उसको ख़त्म करो, फिर दूसरी चीज़ को इस्तेमाल करो।
उसको हम्म।
मतलब जो आगे पीछे करने वाला चीज़ है, टैगिंग, खाने के ऊपर टैगिंग होनी चाहिए कि आपकी जो कोई भी चीज़ है उसको कितना टाइम हो गया, एक दिन हुआ या दो दिन हुआ।
हम्म। ये सारे करते हैं, ये मैनेज होता है?
देखिए, कई रेस्टोरेंट्स, मेरे जो रेस्टोरेंट्स हैं वो तो करते हैं, अब आगे जो कोई रेस्टोरेंट करता है नहीं करता मैं कुछ कह नहीं सकता इसके बारे में।
अच्छा। हम्म।
फीफो फॉलो करना होता है, टैगिंग करनी होती है, अपना बाल लड़कों के बिल्कुल छोटे होने चाहिए, दाढ़ी बनी हुई होनी चाहिए, ज्वेलरी नहीं पहनी होनी चाहिए।
अच्छा।
यस, लड़कों ने जिन्होंने खाना बनाना है।
हम्म।
अब ये नहीं कि जो शेफ़ वहाँ पे है, अगर देखो जो भी हेड शेफ़ होगा या जो भी एग्जी शेफ़ होगा, अगर खुद उसने नहीं किया होगा तो वो आगे भी नहीं करने देगा, करेगा ही नहीं।
आगे भी करेगा ही नहीं, मतलब दूसरे को कैसे मोटिवेट करेगा जब खुद ही फॉलो नहीं कर रहा।
वो लड़के देख के, हाँ, और बिल्कुल, और लड़के देख करके अपने आप ही फिर वो लोग उतार देते हैं या हटा देते हैं, खास करके ज्वेलरी।
हम्म। हम्म।
और आपका जैसे सपोज़ आपके बर्तन हैं, बर्तन प्रॉपरली हफ्ते में एक बार कास्टिक से वॉश होते हैं कि नहीं होते हैं, आपके चॉपिंग बोर्ड्स कास्टिक से वॉश होते हैं कि नहीं होते हैं, पेस्ट कंट्रोल होता है कि नहीं होता है। जब हम कोई भी रेस्टोरेंट ओपन करते हैं ना, S O Ps, standard operating process, उस एस ओ पीज़ के अंदर हर चीज़ मेंशन होती है और वो एस ओ पीज़ ओनर्स को दी जाती है कि आपने इसको इस तरह से मैनेज करवाना है किचन को। अब वो आगे से शेफ़ के ऊपर है और ओनर्स के ऊपर है, वो अपने किचन को कैसे मैनेज करता है।
अब टाइम टू टाइम देखिए रेसिपीज़ भी चेंज हो रही है, हम भी जाते हैं कुछ ना नहीं। आजकल क्या ट्रेंड चल रहा है आजकल 2024 में और 2025 में हमें नया क्या देखने को मिलेगा रेस्टोरेंट्स?
जै, जैसे आप अभी बता रहे हो फैंटा मैगी और ओरियो पकौड़े।
हाँ, लेकिन वो रेस्टोरेंट में नहीं होता, वो Street Food में हो गया, छोटा मोटा आउटलेट हो गया।
हाँ ठीक है, बस हाँ देखिए आजकल आजकल जो ट्रेंड चल रहा है बेसिकली फ्यूजन का चल रहा है, मॉडर्न इंडियन का चल रहा है।
अच्छा,
मेरे से भी कई लोग बोलते हैं कि मॉडर्न Indian Cuisine चाहिए।
ये मॉडर्न इंडियन थोड़ा सा इलेबोरेट करिए कि होता क्या है।
देखिए, mixture of Indian food with Japanese food, mixture of Indian food with Italian food, मतलब ये मॉडर्न इंडियन हो गया।
अच्छा। अच्छा, तो वो वही हो गया, वो जो एक शेफ ने वो मैश पोटैटो कोई उनसे किसी ने मांगा होगा।
हाँ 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 बस बस न, मगर चीज़ की ऑथेंटिसिटी जिंदा रखनी है।
हाँ,
मैं भी करता हूँ मॉडर्न इंडियन, ऐसी बात नहीं है, मैंने भी इन्वेंशन की है, जलेबी टाकोस बनाए हैं
जलेबी टाकोस, अच्छा।
मैंने, जलेबी टाकोस बनाए हैं मैंने, अपना क्या कहते हैं गाजर हलवा विद पिस्ता फोम बनाई है, ठीक है, और अपना हैबिस्कस रसगुल्ला बनाया है।
आहा, अच्छा जी।
इनोवेशंस की हैं, करनी पड़ती हैं एज अ कस्टमर डिमांड, ठीक है ना। बट जो आप डिश बना रहे हो उसकी ओरिजिनलिटी, उसका टेस्ट, उसकी ऑथेंटिसिटी वो कायम रहनी चाहिए।
हम्म। अब ये बातें करते करते देखो मेरे को एकदम चीज़ बिल्कुल इससे एक हट के चीज़ आई है, क्योंकि कहीं मैं भूल ना जाऊँ। एक मैं कोई वीडियो डालता हूँ उस पर वो कमेंट बड़ा ही कॉमन है। कॉमन क्या है, अगर मैंने क्या वेज बिरयानी नाम की कोई चीज़ होती है? आप शेफ़ हैं, आप मुझे बताइए कोई वेज बिरयानी नाम की चीज़ होती है? मैं अपने व्यूवर्स को एक एक्सपर्ट से के थ्रू ये इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि क्या होता है।
देखिए, पहले तो मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ, दो चीज़ें हैं, बिरयानी और पुलाव।
हाँ, पुलाव,
पुलाव कह लो, पिलाफ कह लो, पुल, पुलाव, ठीक है ना।
सही बात।
अगर हम ऑथेंटिसिटी पे जाते हैं, अगर हम ऑथेंटिसिटी पे जाते हैं तो असली में ना बिरयानी बकरे की है ना बिरयानी चिकन की है।
हम्म, हम्म। हाँ, अच्छा,
अगर हम ऑथेंटिसिटी पे जाते हैं, असल जो बिरयानी है वो है बड़े की।
ठीक है। अच्छा, बड़े की है।
हाँ, चाहे वो बीफ हो चाहे वो बफ हो, ठीक है।
अच्छा, हम्म,
क्योंकि पहले ज़माने में क्या होता था, जब ये शुरुआत हुई थी बिरयानी और निहारी की, यहाँ पे जो है बिरयानी बनती थी बल्क में उनके सोल्जर्स के लिए।
हम्म,
जब हुमायूं जब हुमायूं आए थे India अपने आ, क्या कहते हैं रकाबदार्स के साथ या खानसामास के साथ, तो उनके साथ तो बड़े से बड़े वो होते थे, मतलब लश, लश्कर होते थे, अपने शेफ्स भी साथ में लेके आए, उनके लिए हर किसी के लिए तो बनेगा नहीं ना।
सही बात है। लेबर होगी, सोल्जर हो गए। हम्म, हम्म, शेफ होते थे। हम्म, हम्म,
तो इसी से बिरयानी का इजाद हुआ। अब उस टाइम जो जानवर मिलता था उसको मारा, काटा, बनाया, ठीक है।
हम्म, हम्म,
ऐसे ही शीश कबाब का का इजाद हुआ था कि अब उनकी शमशीरों पे जो तलवारें होती थी उसी पे कीमा लगाया, उसी पे पकाया और उसी से खा लिया, ठीक है।
हम्म, हाँ,
अब बिरयानी जो है, ठीक है, being a religion factor, mutton की बिरयानी तक तो सीमित ठीक है, चिकन की बिरयानी भी ठीक है। बिरयानी वेज नहीं हो सकती कभी भी, वो पुलाव है,
ठीक है। हाँ, तो मतलब मेरी ऑडियंस को आज जवाब मिल गया।
ठीक है। हाँ, वो पुलाव है।
ठीक है, पुलाव का है।
अब there is a difference between biryani and pulao, ठीक है।
ठीक है,
बिरयानी जो है दम लगा के बनती है, ठीक है।
सही बात,
इसमें चावल आधा पका करके डाला जाता है ताकि सेवेंटी कोई सेवेंटी फाइव परसेंट पकाता है, कोई सिक्सटी परसेंट पकाता है, फिर दम देता है।
सही बात है, खड़ा खड़ा रहे। हम्म, हम्म,
हर किसी का अपना प्रोसेस है, मेरा प्रोसेस अलग है बिरयानी बनाने का।
ठीक है, ठीक है,
और पुलाव में चावल उसी टाइम डाला जाता है, कहीं कच्चा कच्चा चावल डाल दिया जाता है और फिर पुलाव बनाया जाता है।
हम्म,
सबसे बड़ा डिफरेंस ये है।
ठीक है,
फिर उसके बाद डिफरेंस आ जाता है मसालों का।
मसालों।
अब आप जाते हो लखनऊ जाते हो, अब हैदराबाद जाते हो, अब बैंगलोर जाते हो, ठीक है। बैंग साउथ में अगर हम जाते हैं तो बिरयानियों की लाइन है, तलपाकट्टी अलग है, डोने बिरयानी अलग है, थालसरी अलग है, ठीक है।
हम्म, हम्म, हाँ,
फिर उसके बाद आपका अंबूर अलग है, ठीक है।
अच्छा,
फिर उसके बाद आपका बैंगलोर की बिरयानी जो अपनी बिरयानी है वो अलग है।
अच्छा,
हर बिरयानी का अपना टेस्ट है, अपना मसाला है अलग और अपना तरीका है बनाने का।
हम्म। और लेकिन अगर आप देखो आपकी इंडस्ट्री में नाम लिया जाता है, लेकिन एज ए फूडी बैंगलोर की, जैसे आपने साउथ की बिरयानियों के नाम लिए, तो ये इनको मतलब कहीं भी बात आती है बिरयानी की, लखनऊ और हैदराबाद के अलावा कोई डिस्कशन ही नहीं होता।
सर हर बिरयानी का बनाने का तरीका अलग है, मैं बता रहा हूँ, उसके इंग्रेडिएंट्स अलग है, उनका चावल अलग है।
हम्म,
ठीक है, अब सबसे पहले उसमें क्या होता है कि शेफ़ को पहचान होनी चाहिए कि मैं कौन सा चावल का इस्तेमाल कर रहा हूँ, कौन सी बिरयानी के लिए।
सही बात। हम्म।
अब हैदराबादी बिरयानी आप जा रहे हो तो उसका मसाले अलग है, अगर आप लखनऊ की बिरयानी की तरफ जा रहे हो तो उसके मसाले अलग हैं।
हम्म।
अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ, लखनऊ की बिरयानी बिरयानी नहीं है, वो पुलाव है।
सही बात है। ये तो मैंने किसी शायद सेलिब्रिटी शेफ के शो में भी उन्होंने पूरा लॉजिक दिया था कि वो ऐसा है।
हाँ, वो पुलाव है।
अच्छा।
बिरयानी हैदराबाद से है, निज़ाम्स, ठीक है ना।
अच्छा, निज़ाम से।
अब नवाब और निज़ाम्स, आप लखनऊ का खाना जो है वो माइल्ड है, फ्लेवरफुल है, अरोमे अरोमेटिक है, है ना।
हम्म। हाँ। एरोमेटिक है।
ये तीन चीज़ें हैं उस खाने के अंदर। निज़ाम्स के खाने के अंदर स्पाइसीनेस है, निज़ाम्स के खाने के अंदर फ्लेवर उसमें भी है, अरोमा उसमें भी है, मगर जो डिफरेंस आ जाता है ना वो आ जाता है स्पाइस का।
अच्छा। हम्म। स्पाइस का।
स्पाइस लेवल हाई है।
तो ये मेजर डिफरेंस है सबसे ज़्यादा कि लखनऊ बिरयानी और हैदराबाद बिरयानी में डिफरेंस क्या होता है, क्योंकि बहुत सारे मेन्यू होते हैं, जैसे आजकल बिरयानी ब्रांड्स हैं, उन्होंने हैदराबादी बिरयानी का अलग रखा होता है, लखनऊ का, तो रीज़न सारा स्पाइस का है।
क्या होता, हाँ। बिल्कुल, खाना खेल ही मसालों का है।
हाँ, अब इस पूरे खेल में एक मुझे दिखता है कोलकाता की बिरयानी जिसमें आलू भी डाला जाता है, चाहे वो मटन की हो चिकन की हो, वो थोड़ा पूरी लीग से ही अलग हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखो, जब नवाब वाजिद अली शाह लखनऊ से कलकत्ता गए, ट्रांसफ़र किया उन्होंने अपना वहाँ पे, तो वो लखनऊ की कुछ रेसिपीज़ वहाँ पे ले गए।
हम्म। अच्छा।
और लखनऊ के खाने में, मतलब नॉन वेजिटेरियन फूड में, और अपना इधर के अपना क्या कहते हैं कलकत्ता के लग, इसमें वही एक तो फ़र्क पानी का आ जाता है जैसे मैंने आपको बताया।
हम्म। सही बात।
दूसरा थोड़ा बहुत मसालों में फ़र्क है। तीसरा उन्होंने बिरयानी बिरयानी के अंदर आलू डालना शुरू किया, बिकॉज़ उस टाइम पे आलू नया नया आया था।
हम्म। अच्छा, ऐसा भी है कुछ?
यस, आलू पोर्चुगीज़ लेके आए,
है। अच्छा।
ठीक है, आलू नया नया आया था उस टाइम पे, तो उन्होंने कहा चलो डालते हैं, देखते हैं इसका क्या टेस्ट आता है। एक इनोवेशन है,
हम्म। इनोवेशन है।
एक इनोवेशन है। तो वो चीज़ जो है एक अलग ही एक अलग ही आ, मतलब उसने फ्लेवर दे दिया बिरयानी को। अब सारे जो टेक्निक्स और क्या कहते हैं सीक्रेट्स है वो मैं रिवील नहीं करूँगा <laughs> यहाँ पे।
हम्म।
उसके कई सीक्रेट्स भी हैं बिरयानी बनाने में, जो कलकत्ता स्टाइल बिरयानी बनती है या कलकत्ता स्टाइल चाप आपने खाई होगी,
अच्छा। ठीक है। हम्म। नहीं, मैं भी जब कोलकाता गया था, हम भी एक वहाँ का बड़ा दादा बौदी की, हम उनकी फैक्ट्री गए थे, पूरा प्रोसेस देखा था, हमारे सामने सारी चीज़ें बनी थी और मतलब मुझे बड़ा अच्छा तरीका लगा था।
आपने दादा बौदी की बिरयानी खाई होगी।
मतलब मैंने दूसरी भी देखी हुई है, मैंने लखनऊ की बिरयानी देखी हुई है कैसे बनती है, लेकिन जो मुझे कोलकाता का स्टाइल लगा वो मुझे ज़्यादा इनोवेटिव लगा, ज़्यादा बढ़िया लगा।
हाँ।
और जो महक थी खाने की वो कोलकाता बिरयानी की ज़्यादा थी लखनऊ बिरयानी से।
हाँ। ज़्यादा। तो वही मैंने आपको बताया ना, महक, महक जो है, जो फ्रेगरेंस है या अरोमा, सॉरी फ्रेगरेंस नहीं बोलेंगे इसको, अरोमा बोलेंगे।
महक, अरोमा बोलेंगे।
तो जो अरोमा है वो मसालों से आता है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब वहाँ के मसाले और लखनऊ के मसाले थोड़ा बहुत फ़र्क है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है। अब एक दो चीज़ों का नाम मैं बता देता हूँ। पान की जड़ कितनी जाएगी या खस की जड़ कितनी जाएगी या मुशक दाना कितना जाएगा।
अच्छा। हम्म।
अब ये चीज़ें हैं जो कि जलती हैं बिरयानी के मसाले के अंदर और यही एक्सपीरियंस से आती हैं।
डलती हैं और यही एक्सपीरियंस से आती हैं चीज़ें।
और ये कितना जाएगा, किस क्वांटिटी में जाएगा, किसी को पता नहीं।
सही बात है। अच्छा, बातें करते हम कोलकाता की बातें कर रहे थे, मेरे दिमाग में एक चीज़ आई, वहाँ मैंने ना मटन कोशा खाया था, ठीक है।
कोशा मटन है।
मुझे जितना मैंने पढ़ा समझा कि वो पता नहीं बहुत टाइम लगता है उसको बनाने में, लेकिन जब मैंने वो खाया मटन कोशा, वहाँ का बहुत फेमस कोई आउटलेट था, मैं नाम इस वक्त भूल गया हूँ, वहाँ मैंने खाया। उसके बाद मेरे को पता क्या लगा, मुझे लगा इसमें ना एक पंजाबी फील है मटन कोशा खाने में। एक मैं जब खा रहा हूँ मुझे ऐसा लग रहा है ये मैंने चीज़ ऐसी कहीं पंजाब में कहीं कुछ खाई है, फील है। तो मैंने उससे पूछा भाई कि आ, वो खुद ऑनर तो बैठे नहीं थे, तो ऑनर नहीं थे, बातों बातों में मैंने पता लगा तो ऑनर सरदार जी निकले। अच्छा अब ठीक है वो कोलकाता के सरदार जी थे, लेकिन उस मटन में ठीक है वो एक मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि बहुत बंगाली कुछ नई चीज़ होगी, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं वो पंजाबी फील आई उसको खाते हुए।
देखो, पंजाबी सरदार जी थे तो पंजाबी टेस्ट तो आएगा ही आएगा। नंबर एक, कोशा के लिए ना दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं कोशा बनाने के लिए।
हम्म।
सबसे पहली चीज़ है कि आपकी मटन की क्वालिटी कैसी है, नंबर वन।
अच्छा।
नंबर टू, कढ़ाई आपकी जितनी पुरानी होगी, और ये बनता भी लोहे की कढ़ाई में है,
अच्छा, और ये पुरानी होनी चाहिए।
पुरानी होगी, कोशा आपका उतना बढ़िया बनेगा।
अच्छा। अच्छा।
आपने देखा होगा बिल्कुल काला हो जाता है, ठीक है, वो लोहे की आयरन की वजह से है।
काला हो जाता है, सही बात है। हम्म। अच्छा, उसमें वो मसाले का नहीं है, वो मसाला जाएगा, रंग मसाले का तो नहीं है ना?
मसाला तो जाएगा ही जाएगा, मसाला तो है ही है। हाँ, और वो कढ़ाई कभी धुलती नहीं है, पानी नहीं लगता उस पर।
हम्म। सही में।
ये हर कोई चीज़ नहीं बताता और ना ही कोई इस चीज़ में, कई बंगालियों को भी से भी को मैं मिला हूँ तो उनको भी ये नहीं पता।
हाँ। हाँ। अच्छा।
कोशा की जो कढ़ाई है वो कभी धुलती नहीं है, खाली उसको खाली कर करके पोंछ करके रख दिया जाता है तेल लगा करके, ताकि इसको जंग ना लगे।
अच्छा, ये तो बड़ी सही चीज़ बताई आपने।
ये एक बहुत बड़ी ट्रिक है, बहुत बड़ी टेक्निक है और बहुत ही बड़ा सीक्रेट है।
हाँ। अच्छा, तो ये तो भाई मेरे जो दोस्त हैं, बंगाली दोस्त मेरे बहुत हैं, तो वो ये वीडियो ये नहीं पता होगा, ये तो मुझे लग रहा है।
हाँ, पता करो आप, मगर उनसे पूछना, उनसे उनसे पूछना जिनको जो उनके दादा या उनके दादा वो वगैरह उनको वो हों, उनसे पूछना, वो आपको बताएंगे इसके बारे में।
हाँ। अरे वाह,
कोशा का ये सबसे बड़ा सीक्रेट है कि वो कढ़ाई कभी धुलती ही नहीं है।
ठीक है। और जैसे आप फूड के लिए करते हो तो इसमें ट्रैवलिंग भी रहती है या कैसे नई नई चीज़ें आप एक्सपीरियंस आपने इतने साल हो गए कैसे किया ये सब?
सर, मेरी ट्रैवलिंग महीने में बीस दिन से मैं घर से बाहर ही रहता हूँ मैक्सिमम।
अच्छा। हम्म।
और इसके अंदर जो फूड एक्सपीरियंस है, मैं सबसे पहले जिस जगह पे जाता हूँ ना, वहाँ पे पहले खाना सर्च करता हूँ कि यहाँ पे आप लोग की वीडियो देखता हूँ कि कौन सी जगह पे क्या चीज़ क्या मिल रही है, तो वहीं पे जाके फिर मैं अपना डिस्कवर अपना डिस्कवर नहीं कहूँगा कि अपना एक्सप्लोर करता हूँ उसको।
क्या क्या मिल रही है, सही बात। हम्म। हम्म।
एक्सप्लोर करने के बाद फिर सोचता हूँ कि इसको क्या इन्वेंट कर सकते हैं, क्या नया कर सकते हैं इसका।
क्या नया कर सकते हैं।
तो बीइंग अ रेसिपी डेवलपर और बीइंग अ क्या कहते हैं आर एन डी डेवलपर, तो मुझे इस चीज़ का शौक़ है।
हम्म।
देखो खाना बनाने का तो बात ठीक है, बीइंग अ शेफ़ खाना बनाना ही है, तो शेफ़ वही बन सकता है जिसको खाना खाने का भी शौक़ हो।
हम्म। हाँ।
मेरे तो यही हिसाब है, मैं जीता ही खाने के लिए हूँ। लोग कहते हैं कि खा, जी, खाने के लिए नहीं जीना चाहिए, मगर मैं तो जीता ही खाने के लिए।
हम्म, हम्म। अब फूड में इतनी अडल्ट्रेशन वगैरह रहती है तो उस चीज़ का कैसे ध्यान रखता है आप? देखो हर हर दूसरे दिन कोई ना कोई वीडियो आया होता है, पनीर को लेके आया होता है, अंडों को लेके आया होता है, किसी ना किसी चीज़, इवन ब्रांडेड में भी प्रॉब्लम रहती है, बहुत है।
बहुत है, बहुत बड़ा नाम है, मैं बोलूँगा नहीं, वो नकली आजकल बहुत नकली आ रहा है
हाँ। अच्छा,
और वो नहीं कर रहे हैं, बट लोगों ने कॉपी कॉपी बना ली, कॉपी बना ली, कॉपी बना ली।
मतलब उसकी कॉपी बना ली, कॉपी बना ली क्योंकि मार्जिन है। मैं समझ गया, क्योंकि वो इसलिए है क्योंकि मुझे पता है, मैं उसी इंडस्ट्री से जाता हूँ, मैं जैसे ही खाता हूँ ना, कोई कहता है ना ये चीज़ इसमें है, तो जैसी मेरे मुंह में जाती है मेरे को पता लग जाता है। मैं उसको बोलता हूँ भाई ये तुम जहाँ से ला रहे हो ना, ये वेरीफाई करो, ये मेरे को ओरिजिनल नहीं लग रहा, इसमें मुझे कुछ झोल है।
मैंने मैंने अभी रिसेंटली एक एक्सपेरिमेंट किया इस चीज़ को लेकर, मेरी बहस भी हुई उस अपना वेंडर के साथ।
हम्म।
मैं एक Restaurant में था, तो उसने बोला कि ये जो चीज़ है इसका कलर ऐसा है, इसका कलर ऐसा है।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा एक काम करो, दूसरा पैकेट मंगाओ कहीं और से।
हम्म।
फिर कहीं और से वो पैकेट मंगाया या लोकल मंगाया उन्होंने, तो उसको चेक किया मैंने।
हम्म।
मैं कहा ये, मैं कहा मैं आपको बोल रहा हूँ नकली है, आप मेरी बात नहीं मान रहे।
हम्म।
मैं कहा मैं तो, मेरी तो आंखें बता देंगी देख के, इतना एक्सपीरियंस है कि मसालों के बारे में कि हम ये क्या असली है क्या नकली है।
सही है।
तो आप माल उस बंदे से लो ना जो आपको असली दे रहा है, आप क्यों दो पैसे फालतू कमाने के चक्कर में नकली माल दे रहे हो।
हाँ।
और ये बहुत ज़्यादा एडल्ट्रेशन आज की तारीख में चल रही है। मैं तो यही रेकमेंड करूँगा कि अपने मसाले बंदा खुद बनाए, खुद पीसे, बाज़ार से लाओ और खुद पीस लो, वो बेटर है।
हाँ। अच्छा,
और मैं आज भी गरम मसाला अपना ही बनाता हूँ, मैं किसी से गरम मसाला नहीं खरीदता हूँ।
सही बात है।
धनिया अपना ही कुटवाता हूँ या पिसवाता हूँ, किसी Restaurant में भी मैं नहीं लेता बाज़ार से।
हम्म।
अगर कोई मेरा कोई बंदा दे भी रहा है ना, अगर मेरा कोई वेंडर है या कोई दे रहा है, मुझे पता है कि उसका माल ठीक है, उसको पता है कि अगर मैंने गलत दे दिया तो ये छोड़ेगा नहीं।
हम्म। छोड़ेगा नहीं।
मसाल मसाला एक वो चीज़ है जो खाने को एनहेंस करता है, उसका फ्लेवर एनहेंस करता है, उसका टेस्ट एनहेंस करता है। अगर वही नहीं सही होगा तो खाने में टेस्ट क्या आएगा?
मुझे वही लग रहा है कि रेस्टोरेंट वाले ने पैसा भी लगा दिया, बड़े-बड़े अच्छे शेफ़ भी रख लिए, प्रोडक्ट भी रख लिया, एम्बियंस भी बढ़िया बना दिया। जब ले खाना खाने बैठे तो उसमें आपको फील आती है कि भाई बंदा तो मैंने बड़ा तगड़ा रखा था, लेकिन चीज़ में मज़ा नहीं आया टेबल पे भाई वो कस्टमर नाराज़ होके जा रहा है, कह रहा है तो आई नहीं वो चीज़।
हाँ। बिल्कुल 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 बिल्कुल। Customer satisfaction is on priority for the restaurant और फॉर अ शेफ।
हम्म।
अगर कस्टमर ही आपका नाराज़ होकर चला गया, अगर अतिथि देवो भव, ऐसे थोड़ी ना हमारे इंडिया में बोलते हैं।
सही बात है। और कभी ऐसा हुआ हो कि मतलब प्रोफेशनल एक्सपीरियंस में आपने किसी को कुछ खिलाया हो, या तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो गया हो या बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गया हो, ऐसा कोई एक्सपीरियंस?
सर बहुत बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस है मेरा। और मेरी कंपनी का जो आज नाम है the mad fat chef hospitality, ये मुझे उसी बंदे ने दिया हुआ है।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
उस बंदे ने मेरा खाना खाया, मेरे हाथ से खाना खाया, उसके बाद उसने मुझे बुलाया स्पेशली।
हम्म।
उस टाइम मैं जॉब करता था, मैं आपको बात बता रहा हूँ आज से कोई बारह दस बारह साल पुरानी।
अच्छा।
मैं जॉब करता था तो उसने मुझे बुलाया specially, he gave me five thousand rupees as a tip
अच्छा, उस ज़माने दस पंद्रह साल पहले।
उस टाइम पे। हाँ, मैं क्योंकि मैं बीइंग अ शेफ मैंने आज तक कभी टिप ली नहीं और आज भी नहीं लेता हूँ, कभी भी किसी से कोई टिप नहीं लेता।
ठीक है।
मैंने वो टिप वहाँ के Restaurant Restaurant मैनेजर को दे दी उनके सामने ही।
हम्म। स्टाफ। हम्म। हम्म।
You are a mad?
हम्म।
मैं कहा sir no, that means you are a mad fat chef.
हम्म। अच्छा, ये यहाँ से नाम आपका ब्रांड।
तो मेरे दिमाग में आई ये बात कि when I will open a company to for for as a consultant, I will keep this as my name, the mad fat chef hospitality.
hmm. hmm.
उसने कहा आप खाना बनाने में वाकई पागल हो,
हम्म।
ऐसा खाना हमने खाया नहीं। उसने खाया क्या था, एक तंदूरी चिकन खाया था बेचारे ने, और वो कहता है मैंने ऐसा तंदूरी चिकन ज़िंदगी में नहीं खाया।
हम्म। हाँ,
ठीक है, और एक उसने मेरे से वो खाया था अपना क्या कहते हैं राड़ा राड़ा मीट, ये दो चीज़ें मंगाई थी बस।
अच्छा। दो चीज़ें मंगाई थी, उसी में खुश हो गया।
उसी में वो कहते you are a mad fat chef.
और ये तो चलो पॉजिटिव हुआ, कुछ नेगेटिव भी बताओ कि भाई आप कह रहे हो कहाँ फंस गया मैं, वो कुछ भी हो सकता है। आप किसी रेस्टोरेंट की कंसल्ट कंसल्टेंट मीटिंग में हो या किसी को टेस्टिंग करा रहे हो, कुछ भी हो सकता है।
वो कहते हैं ना नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, पता कुछ है नहीं और आप हमें सिखा रहे हो।
हाँ।
शेफ ऐसे नहीं ऐसे होना चाहिए। जब ये टेस्ट नहीं आया, कुछ कमी है, कुछ वो कुछ क्या है भैया वो तो बता दो,
है। है। हम्म, लेकिन वो नहीं बता सकता ना, वो उसके लिए।
बिकॉज़ उसको पता ही नहीं है।
हम्म।
अगर उसको पता होता तो आज मेरी जगह खड़ा होता,
सही बात है।
है ना। वो कुछ क्या है, ठीक है, हर किसी का पैलेट अलग है, हर किसी का टेस्ट अलग है। आप क्या खा रहे हो आपको पता होना चाहिए आप क्या खा रहे हो, और इसके लिए आपको थोड़ा बहुत तो नॉलेज होना चाहिए। अब मैं यही जो भी मेरे से कंसल्टेशन लेता है मैं उसको यही बोलता हूँ भैया थोड़ा बहुत खाने का नॉलेज आपको होना चाहिए।
हाँ।
अगर आपको नॉलेज नहीं है तो don't enter in this business.
अब कई लोग पूछते हैं क्लाउड किचन खोले
हम्म।
के टेक अवे खोले। I prefer take aways rather than a cloud kitchen.
अच्छा,
कम कम से कम कस्टमर का पैर तो पड़ना चाहिए।
सही बात है।
देखो जोमेटो स्विगी तो आपको क्लाउड किचन में भी लेना है, जोमेटो स्विगी आपको टेक अवे में भी लेना है।
उसमें भी टेक अवे में भी लेना है, ठीक है।
तो why not be visible, why to be in a ghost kitchen और अ डार्क किचन?
hmm. शायद उनका फाइनेंशियल रीज़न रहता होगा कि क्लाउड किचन कहीं भी उनको अच्छा, professional cloud kitchen की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे।
नहीं, देखो दस लाख रुपए तो तब भी चाहिए आपको professional cloud kitchen के लिए, दस बारह लाख तब भी चाहिए।
हम्म।
आप किराया भी दोगे, आप इक्विपमेंट्स भी लोगे, ठीक है, आप शेफ्स भी हायर करोगे, आप मेन्यू भी बनाओगे,
हम्म। हम्म। सारा वही हो गया, बस फ़र्क ये है कि सामने काउंटर नहीं है।
बचा क्या जगह का? बचा क्या जगह?
हाँ सर, काउंटर ही नहीं है एक आपका, क्योंकि किचन के लिए भी जिस स्पेस तो चाहिए आपको।
काउंटर नहीं है, बिल्कुल। तो why not to go for a take away?
हम्म।
आपका ज़्यादा से ज़्यादा क्या लाख रुपए फालतू लग जाएगा यार।
हाँ।
जहाँ बारह लाख या तेरह लाख लगा रहे हो वहाँ एक, एक लाख चौदह लाख लगा लो, but open a take away counters, don't open a cloud kitchen. वो वाकई में घोस्ट ही है।
गोस्ट ठीक है। अच्छा, एक बड़ा मेरे पास भी आता है, लोग इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, मुझे मैसेज करेंगे, मतलब मैं भी कई बार हेल्पलेस होता हूँ। आप उसने बंदे ने लाखों लगा दिया, वो मेरे को मैसेज करेगा कि भाई प्लीज़ मेरी हेल्प कर दो, मैं अपनी सारी पूंजी लगा दी, मैंने लोन ले लिया, मैं ये फंस गया, मेरे पास सेल नहीं आ रही, आप मेरे को हेल्प कर दो, मेरा ये वीडियो बना दो। ऐसे लोगों के लिए आपके पास क्या सजेशन होगा कि मतलब ये इस सिचुएशन से, क्योंकि मेरे लिए मैं ना क्यों करता हूँ ऐसे को कि मुझे जब मैं उनसे बात करता हूँ मुझे ये लगता है कि उन्होंने कहीं ना कहीं प्लानिंग नहीं की।
यस, आप सबसे पहले एक रेस्टोरेंट प्लान बनता है।
है।
रेस्टोरेंट प्लान बनने के बाद जैसे मैंने आपको बताया था menu planning and all, staffing का प्लान बनता है, मेन्यू का प्लान बनता है, आपकी डिमांड क्या है, आप कितना पैसा ब्रांड बनाने में लगाओगे, आपकी क्या स्ट्रैटेजीज हैं, आप आ, कितना मार्केटिंग में खर्च करोगे, क्योंकि आज की तारीख में सोशल मीडिया बहुत स्ट्रांग है।
हम्म। हम्म। बहुत स्ट्रांग है। लोग मेर, मेरी जितनी भी कन्वर्सेशन होती है, लोग उसमें रेस्टोरेंट में तो पैसा लगा देते हैं, लेकिन मार्केटिंग का वो कुछ सोचते ही नहीं है। मार्केटिंग का तब सोचते हैं, मार्केटिंग का जब उसके बाद कस्टमर आना बंद होता है।
यस, तब सोचते हैं हाँ आना बंद हो जाता है। इसीलिए सबसे पहले ही कमिंग सून का शुरू कर दो ना कि we are launching, we are opening.
हाँ। अब बहुत सारे सियाने भी होते हैं, बहुत समझदार हैं, वो क्या करते हैं, मेरे को मैसेज करेंगे तो हम इस महीने लॉन्च कर रहे हैं, आप बताओ आपके क्या कमर्शियल्स हैं। वो उनकी एक एडवांस भी चलती होती है कुछ लोगों की कि भाई आप मुझे बताओ हम ये लॉन्च करेंगे, आप इस पे आना, आपने ये करना है, आप हमारा ये कर देना।
हाँ बिल्कुल चलता है। अंधेरे में तीर छोड़ते हैं ना लोग, लोग अंधेरे में तीर छोड़ते हैं, कहीं शायद कहीं निशाने पे लग जाए।
हम्म। नहीं जान, और मैं उनको कहता हूँ भाई मैंने जो चीज़ आपकी देखी नहीं, खाई नहीं, मैं कैसे आपको हाँ कर दूँ कि मैं आपका वीडियो बनाऊँगा।
हाँ, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि पूरा प्लानिंग के साथ चलना चाहिए, स्ट्रैटेजीज आपके पास रेडी होनी चाहिए।
हम्म।
हमारे पास तो हमारी स्ट्रैटेजीज रेडी होती हैं कि हमें सबसे पहले यही करना है।
हम्म।
हम तब तक मेन्यू नहीं बनेगा, हम तब तक आगे कोई काम नहीं करेंगे।
ठीक है।
सबसे पहले हमने मेन्यू ही बनाना है।
आप इतने सारे रेस्टोरेंट से काम करते हो, ठीक है, ये कुछ लोग कहते हैं उनको मज़ा आता है, कुछ कहते हैं नहीं मज़ा आता स्विगी और ज़ोमैटो के साथ काम करके।
हाँ।
तो आपका एक्सपीरियंस कैसा गया, आपके कस्टमर्स ने कैसा इसका किया है कि ये एक ट्रैप है या सच में रेस्टोरेंट्स को फ़ायदा होता है?
देखो, फ़ायदा तो होता है।
अच्छा। हम्म।
देखो, हर चीज़ की एक पॉजिटिविटी होती है, हर चीज़ की एक नेगेटिविटी होती है, ठीक है। अब आप ज़ोमैटो से ऑर्डर करोगे थर्टी परसेंट आपको रेट हाइक्स मिलती है, ठीक है।
हम्म।
अब वो भी क्या करेंगे, उनकी एक कंपनी है, फंडिंग कंपनी है, उनको भी चलाना है, ठीक है।
चलाना है और आपको एक फैसिलिटी दे रहे हैं।
आपको फैसिलिटी दे रहे हैं, आप घर बैठे बैठे खाना मंगा रहे हो।
मैं ज़ोमैटो जब नहीं था, आज मैं अपने सिर्फ एक किलोमीटर वाले को फ़ोन करके ही मंगवा सकता। आज वो फैसिलिटी दे रहे हैं कि मैं आधा घंटा दूर जो मेरे घर से जगह है आठ दस किलोमीटर, वो वहाँ से भी मुझे मेरे घर तक ला रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल वही चीज़ मैं कह रहा हूँ। ज़ोमैटो की पॉजिटिव, स्विगी की अपना पॉजिटिविटी भी है, नेगेटिविटी भी है। देखो, हर चीज़, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, एक पॉजिटिव है, एक नेगेटिव है। पॉजिटिव ये है कि बैठे बैठे सब कुछ हो जाता है और आपको घर बैठे बैठे खाना मिल जाता है।
हम्म। हम्म।
आप घर पे ना हो तो बच्चे पीछे से भी ऑर्डर करके मंगा लेंगे, टेंशन नहीं है, ठीक है।
सही बात।
नेगेटिविटी ये है उनकी कमीशंस, कमीशंस का रेट हाई है, उस वजह से रेस्टोरेंट्स, Cloud Kitchens सफ़र करते हैं।
हाँ।
बट उन्होंने भी एक तरीका निकाला हुआ है, थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा कर देते हैं जो कि कस्टमर की जेब से जा रहा है।
कस्टमर की सही बात है। जो मैं सौ रुपये की चीज़ मंगाता हूँ वो मुझे एक सौ तीस प्लस टैक्स और जुड़ जाता है और डिलीवरी का कुछ और जुड़ जाता है, वो जाके मेरे को दो सौ रुपये की चीज़ पड़ हम्म।
वो एक सौ तीस रुपये की आए, डिलीवरी चार्जेस अलग चढ़ जाते हैं, जो दो सौ रुपये की पड़ जाती है।
लेकिन बस ये है कि मेरे को एक फैसिलिटी है कि भाई आ रही है चीज़ और कुछ नहीं है।
फैसिलिटी है, बस यही है और कुछ नहीं है। और मेरा यही रीज़न है, मैं लोगों को क्लाउड किचन मना कर देता हूँ कि मत करो,
हम्म। हम्म। मत करो,
कम से कम कस्टमर का पैर पड़े आपकी दुकान पे।
सही बात है।
कस्टमर का पैर पड़ना बहुत ज़रूरी है।
आप इतनी जगह रेस्टोरेंट खोल, आप खुद कहाँ खाना पसंद करते हो, मतलब क्या चीज़ खाना पसंद करते हो और किस टाइप की जगह पे खुद प्रेफर करते हो कि मैं ये चीज़ खाऊं? कि को आ, अब लोगों के लिए तो मैं बनाता रहता हूँ, मेरे लिए कौन स्वाद बनाता है, ऐसी कौन सी जगह जाते हो?
देखो, अगर मुझे सुबह ब्रेकफास्ट करना है और नॉर्थ, मैं क्योंकि मैं नॉर्थ दिल्ली में रहता हूँ, तो मुझे अगर ब्रेकफास्ट करना है, मेरे लिए तीन चीज़ें हैं जो मैं प्रेफर करता हूँ।
हाँ। हम्म। हम्म।
नंबर एक, बिल्ले की हट्टी पूड़िया, ठीक है।
अच्छा, पूड़ियाँ।
नंबर दो, चाचा के छोले भटूरे, ठीक है।
हम्म।
नंबर तीन, मेरे घर के पास ही कचौड़ी मिलती है, अपना राजपूत की कचौड़ी है कि नाम, मेरे को नाम ध्यान में नहीं है, हम तो दुकान पे सीधा चले जाते हैं।
अच्छा। हम्म।
उसकी कचौड़ी मुझे बहुत पसंद है, बहुत सिंपल कचौड़ी है, कोई मतलब थोड़ा सा मसाले में हाई है, कोई कचौड़ी जब तक मसाले में हाई नहीं होंगी ना तो मज़ा नहीं आएगा।
अच्छा। हम्म। मसाले में आई नहीं होगी तो क्या हम्म।
तो बहुत लाइट सब्जी है, मुझे बहुत पसंद है वो। मैं तीन चीज़ें पसंद करता हूँ ब्रेकफास्ट के लिए। अगर तो मुझे लंच करना है I am I am totally Indian.
अच्छा।
मुझे बेसिकली इंडियन खाना ही पसंद है, चाहे वो दा, दाल रोटी मुझे चाहिए ही चाहिए, दाल तो मुझे चाहिए डेली डेली।
हम्म। चाहिए चाहिए। अच्छा।
या तो मैं बेसिकली पसंद करता हूँ, अगर दाल की बात करते हैं, बुखारा दाल मुझे उसकी बहुत पसंद है।
अच्छा। हम्म।
हालांकि रेसिपी भी है, आती है बनानी बुखारा, बट बाहर से अगर मंगाना तो मैं तो मंगा लेता हूँ बाहर बुखारा से।
हम्म। हम्म।
अगर हमें नॉनवेज अगर बटर चिकन खाना है, वैसे तो मुझे अपने हाथ का बटर चिकन ज़्यादा पसंद है, तो butter chicken butter chicken butter chicken किसका अच्छा है?
अच्छा।
मामास का बटर चिकन खाओ।
हाँ, मामास का हमारे को भी बड़े सजेशंस आते हैं कि आप उनका वीडियो बनाओ। सही बात है, बहुत तारीफ।
मामा बटर चिकन है, मैं तो काफ़ी दिनों से मंगाया नहीं अब अब पता नहीं क्या टेस्ट है क्या नहीं है। बटर चिकन बहुत अच्छा है।
मटन की बात करूँ तो
मटन की बात करूं तो अशोक एंड अशोक, सदर बाज़ार,
अ, सदर बाज़ार वाला, ठीक है,
मटन मटन उनका या फिर अपने हाथ का <laughs> अपने हाथ जगन्नाथ वाला हिसाब है।
उनका पसंद अपने हाथ का, ठीक है। और इसके अलावा जैसे देखिए, एक मैं मैं खुद एक एक्सपीरियंस करता हूँ, मुझे एक कमी जो दिखती है, लोग नान नहीं अच्छा बना पाते यहाँ पे।
उसके लिए इसका रीज़न है, उसके लिए रेसिपी है।
अच्छा। अच्छा, ये रेसिपी है नान।
मैं दो घंटे मैं नान बना के दूंगा, दो घंटे तक चीड़ा नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है।
हाँ, नहीं वो तो चलो दो घंटे तो बड़ी दूर की बात है, वो जब वो तंदूर से निकलता है ना, वो आ, मतलब वो तंदूर, मैं अभी हमने एक एम्स के पास एक रेस्टोरेंट किया था, अ, रॉयल पंजाब या पंजाब रॉयल समथिंग करके, बहुत पुराना है, बेसिक सा टू मतलब कुछ बेसिक है, मतलब आप चेयर कुर्सी लगी हुई है, वहाँ वो जो बंदा नान बना रहा था, वो वाला नान वैसा मुझे बहुत पसंद आता है।
आते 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 ही कुछ
और मैं ये देखता हूँ कि 90% से ज़्यादा लोग नान ही नहीं बना पाते, वो ऐसे लिखते, वो आता तो नान बन के निकल के आता है, वो पहले ही ऐसे झोल रहा होता है, ढीला होता है, उसमें मक, उसमें पहले ही मक्खन सा लगा के वो दे देते हैं।
चीड़ चीड़ चीड़ा हो जाता है। वही ना, देखो खाली मैदा डालने से नान नहीं बनता, उसके अंदर बहुत कुछ और डलता है जिससे नान बढ़िया बने।
हम्म।
अब मैं रेसिपी रिवील नहीं कर सकता यहाँ, तो मैं ये चीज़ की गारंटी देता हूँ, दो घंटे तक रख के देख लेना, नान ची, नान चीड़ा नहीं होगा।
नहीं वो ठीक है। हम्म।
चीड़ा मीन्स खींचेगा नहीं,
अच्छा, अगर आपको किसी का नान पसंद हो, यहाँ दिल्ली में सबसे बढ़िया किसी का नहीं है।
किसी का नहीं,
हाँ,
किसी का नहीं।
किसी का नहीं है। और एक किसी को पार्टी देनी हो,
मैं बताता हूँ नान कहाँ का पसंद है।
हाँ हाँ, India में यार।
India में, India में हम तीन साल चार साल पहले मैं गया था अपना हाजीपुर, पट अपना बिहार।
अच्छा। अच्छा।
मैंने एक ढाबे पे नान खाया था।
अच्छा।
वो ढाबा है आपका वहाँ पे आ, अपना जो उधर का होटल मैनेजमेंट कॉलेज है, उससे करीबन तीन किलोमीटर आगे।
हम्म हम्म। अच्छा।
जगह का नाम मुझे याद नहीं है, एस से नाम है।
अच्छा।
उसके जैसा नान ना मैं बना सकता हूँ ना कोई बना सकता।
हम्म। बिहार में। और पटना से कितनी दूर है वो?
मतलब दूर है, दूर मतलब छूट, मतलब किसी को बताना भी मुश्किल है।
पटना से अब दूर है, डेढ़ सौ डेढ़ सौ सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ किलोमीटर होगा।
और अब बहुत दूर हो गया, मतलब बहुत सही चीज़ बताई आपने।
हाँ, डेढ़ सौ किलोमीटर होगा, सौ डेढ़ सौ के बीच में ही है।
अब आप देखो सोशल मीडिया भी बड़ा देखते होगे, कोई ऐसा वीडियो देखा हो कि आपका मन गया हो यार ये ये मैं भी खा ये मैं भी खाना चाहता हूँ।
बेसिकली मुझे ना पाकिस्तानी फूड बहुत पसंद है, और मुझे मौका मिला ना अगर पाकिस्तान जाने का तो मैं पाकिस्तान ज़रूर जाना चाहूँगा।
अच्छा। हाँ। मुझे उनके ना वो अंडे वाले वो बनाते हैं बर्गर्स, वो बन वाले, वो बड़े मुझे इंटरेस्टिंग से लगते हैं।
बन बन वाले बर्गर, खैर वो तो मैं वो यहीं बन जाएंगे, उसका कोई इशू नहीं है।
नहीं बन जाएंगे लेकिन हाँ।
बस मगर उनके वहाँ का जो टेस्ट है ना यार, हम लोग भी सब लोग इधर ही पाकिस्तान से ही तो आए, वहाँ का टेस्ट, वहाँ का पंजाब ले लो या यहाँ का पंजाब ले लो, एक ही है।
हम्म। हम्म एक ही है।
बीच में एक लाइन आ गई ना, बस
हम्म।
बॉर्डर आ गया।
हम्म।
जो टेस्ट है ना वो आज भी पुराने बुजुर्ग जो हैं, जिंदा हैं, उनके हाथ में कायम है, वो टेस्ट नहीं मिलेगा।
हम्म, और बाकी पानी का तो अलग रोल है ही है।
पानी का तो है ही है। अब वो बर्तन, अब पुराने ज़माने में देखो पीतल में या तांबे में खाना बनता था और कांसे में खाया जाता था।
हम्म। हम्म। कांसे में खाया जाता था।
क्या आज क्या वो ट्रेडिशन ज़िंदा है?
कुछ भी नहीं अब तो।
नहीं है। अब मैं लगन में खाना बनाता हूँ, आज भी बनाता हूँ, और मेरी आपने देखा होगा मेरी वीडियोस में सारा खाना ही लगन में बनता है।
हम्म। लगन में बनता है।
लोगों ने कई उन्होंने मजाक में कि इनके पास एक ही लगन है क्या?
हाँ।
तो देखो लगन तो कई है मेरे पास, और कई अलग बर्तन भी है मेरे पास जो शायद किसी ने देखे भी नहीं होंगे आज की तारीख में।
हाँ।
जो खाना कॉपर का बना हुआ है या तांबे का बना हुआ है, मगर कलई होनी चाहिए, बिना कलई के नहीं।
हम्म।
कलई, अब मैं कलई बता देता हूँ कलई होता क्या है। कलई is a coating of tin, जो कि नौशादर के साथ चढ़ाई जाती है।
सही बात। ठीक है।
अगर आप नौशादर नहीं लगाओगे तो कलई चढ़ेगी नहीं।
मैंने बचपन में देखा है हमारे अ, जो पुराने बर्तन होते थे मेरी दादी निकालती थी वो एक वो ऐसे घुमा घुमा के।
हाँ हाँ, कलई वाले आता था। हाँ, आज भी होता है कई पूरे, जैसे बाड़ा इंदौर चले जाओ वहाँ पे होता है।
हाँ। हम्म।
अपना जितने भी मुस्लिम एरियाज़ हैं वहाँ पे लोगों के पास बर्तन हैं, मेरे पास खुद हैं।
हम्म।
मेरे पास तीन तीन सौ साल पुराने थाल पड़े हैं आज भी।
अच्छा।
तो वो चीज़ है कि आप उन बर्तनों को आज फिर दोबारा से ट्रेंड आ रहा है धीरे धीरे।
हम्म।
ठठेरे बेचारे जो काम ही ख़त्म हो गया था, ठठेरा वो हो गया जो ये बर्तन बनाता है,
बर, बर्तन बनाता था।
है ना, वो काम ही ख़त्म हो गया था बेचारों का। अब धीरे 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 लोग वापस उसी ट्रेंड पे आ रहे हैं।
लेकिन अगर वो ला भी रहे हैं, बना तो वो गैस के ऊपर ही रहे हैं।
सर वो चीज़ नहीं हो पाएगी आज की तारीख में, आजकल वो जनरेशन ही नहीं रह गई कि फूक मार मार के।
हाँ। वो बने क्या वो फ्लेवर आएगा? गैस के ऊपर आएगा?
हाँ नहीं नहीं नहीं, गैस के ऊपर वो देखो कोयले का फ्लेवर अलग है सर, लकड़ी का फ्लेवर अलग है।
गैस के ऊपर आ जाएगा फ्लेवर? नहीं आएगा। हाँ।
अब मैं आपको बताता हूँ वा, वाजवान जब बनता है, वाजवान बनता है लकड़ी के पूरा एक रेल लगाई जाती है, उस लकड़ी के अंदर पर ही वाजवान पकता है।
हम्म।
असली वाजवान वो है। जब किसी की शादी होती है ना, कहीं शादी होगी कश्मीर में तो मैं आपको लेके चलूँगा वहाँ पे, वहाँ ब्लॉग, वहाँ बनाना ब्लॉग उनका।
ठीक है जी।
दो दिन पहले वाजा आता है, दो या तीन दिन पहले वाजा आता है, वहाँ पे अलग अलग उनके रिवाज हैं कि प्याज छिलना होता है, वहाँ पे प्याज नहीं होता, प्राण होता है।
अच्छा।
बेसिकली प्राण का इस्तेमाल होता है। प्राण जो है एक लहसुन प्याज का मिक्स होता है एक तरीके से, लहसुन होता है उसको रोहन बोलते हैं वहाँ पे।
अच्छा।
तो इसको छिल छिलते हैं। तमुल छटन होता है, मतलब तमुल छटन मीन्स कि वहाँ जो वहाँ पे जो चावल का ही इस्तेमाल है खाने के अंदर।
अच्छा।
तो दो दिन तीन दिन पहले ही वहाँ पे जो है शादी के चार दिन पहले ही शादी की तैयारियाँ शुरू हो जाती हैं।
शुरू हो जाता खाना बनना शुरू हो
मतलब खाना बनाने का जो प्रोसेस है वो चालू हो जाता है। मेहंदी रात पे अलग खाना बनता है, शादी पे अलग खाना बनता है। It's a thirty six course meal.
ठीक है।
कई जिसकी जैसी हैसियत होती है वो उस हिसाब से करता है।
हम्म।
कोई पच्चीस कोर्स रखता है, कोई बाईस कोर्स रखता है, कोई सोलह कोर्स रखता है और कोई छत्तीस कोर्स भी, थर्टी सिक्स कोर्स भी रखता है।
हम्म।
तो वहाँ पे आप खाना बनते देखोगे ना, वो खाने का टेस्ट ही अलग है।
आ
मैंने जब देखा था तो देखा था, तो मैं जब मेरे तो खैर कश्मीर काफ़ी टाइम रहा हूँ और ऊपर वाले की कृपा से पूरा कश्मीरी वाजवान, चाहे वो पंडित क्यूजीन हो चाहे वो आपका मुस्लिम क्यूजीन हो, जो वाजा बनाता है, सब सीखा है, सब किया है, तो वो टेस्ट ही अलग है सर,
हम्म। हाँ। टेस्ट ही अलग है। देखिए Indian Food Culture इतना रिच है कि हम बातें करते रहेंगे ना, ख़त्म नहीं होंगी।
ख़त्म ही नहीं होगा।
इवन हम अपने घर के टेबल पे भी बैठते हैं तो चीज़ें ख़त्म नहीं होती। लेकिन चलते चलते मैं एक चीज़ पूछना चाहूँगा कि आज की न्यू जनरेशन कोई शेफ़ बनना चाहता है या कोई ऑलरेडी शेफ़ है लेकिन वो कुछ ज़्यादा चार पैसे ज़्यादा कमाना चाहता है या कुछ वो अलग करना चाहता है, उसके लिए कुछ आप सलाह आपके?
देखो, अपना पैशन ज़िंदा रखो सबसे पहली बात।
हम्म।
खाने के खाने को कभी छोड़ो मत।
हम्म।
सबसे पहले अपना जब भी आप गेस्ट को खाना भेजते हो टेस्ट करके भेजो। और अपना आपको पढ़ाई तो देखो करनी पड़ेगी, डिग्री आज की तारीख में बहुत ज़रूरी है।
मतलब आप ये नहीं सोच सकते कि घर में मम्मी ने जो सिखाया बेसिक सिखाया या किसी होटल में थोड़े दिन काम कर लिया, उसके अलावा भी आपको डिग्री लेनी चाहिए।
हाँ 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 हाँ, डिग्री तो देखो ज़रूरत है, वो कागज़ बहुत इम्पोर्टेंट है और उसकी एक वैल्यू है।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
वैल्यू उसको आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही।
हम्म।
आपको क्या कहते हैं, प्रैक्टिकल्स तो करने ही पड़ेंगे, थ्योरीज तो पढ़नी ही पड़ेंगी, उसके बिना गुजारा नहीं है। अब आपको पता होना चाहिए कि 63 डिग्रीज के बाद जाते जाते खाना जो है ख़राब होना, बैक्टीरिया उसमें चालू हो जाता है, है ना।
वो आपको हाँ, जो मतलब आप एक्सपीरियंस से सीखोगे, अगर आप वो आप किचन में घुसने से पहले ही सीख चुके होगे।
देखो पढ़ाई, हाँ पढ़ाई प्रैक्टिकल तो ज़रूर, प्रैक्टिकल कॉलेजेस में कम होते हैं, जब होते हैं, ये नहीं कि नहीं होते, होते हैं, बट सी आएगा तो एक्सपीरियंस से ही आएगा, आपको होटल में काम करके ही, मगर उसके लिए थोड़ी बहुत पढ़ाई बहुत ज़रूरी है।
हम्म। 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 पढ़ाई ज़रूर।
और उसके लिए कई कॉलेजेस आज की तारीख में हैं और कई यूनिवर्सिटीज़ हैं, अपना the best university in India is WGSHA.
हम्म। कौन सी?
WGSHA, WGSHA, W G S H A, welcome group, मेरे को पूरा नाम याद नहीं है, it's in Manipal,
अच्छा, कहाँ पे है ये? अच्छा, मणिपाल में।
the best university for hotel management college है वाक्शा।
वाह सर, थैंक यू सर अपना टाइम देने के लिए, अपना एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए। और मुझे भी चाहे हम फूड ब्लॉगिंग करते हैं लेकिन हम वो है सड़क छाप फूड ब्लॉगर हैं तो, लेकिन
<laughs> नहीं नहीं नहीं, इसमें एक बात बोलूँगा मैं आपको, आप लोगों ने ना लोगों को बता दिया कि खाना क्या है,
हम्म, है,
मगर कई लोग ऐसे होते हैं जो ब्लॉगिंग करते हैं मगर जिनको बोलना भी नहीं आता।
हाँ,
मैं तो कहता हूँ उनको ब्लॉगिंग छोड़ देनी चाहिए।
हाँ,
बट ब्लॉगिंग आज जैसे आप हो, एक दो लोग और हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, जो कि बहुत अच्छे हैं।
अच्छा चलो शुक्र
हाँ बहुत अच्छे हैं वाकई में, जिनको पता है।
ठीक है,
तो ब्लॉगिंग करो मगर खाने को नॉलेज होना चाहिए। अगर खाने की नॉलेज नहीं है तो भैया ब्लॉगिंग में मत आओ, सत्यानाश मत करो डिश का। <laughs> ठीक है sir, thank you very much sir, thank you, thank you, thank you sir, thank you very much.
ठीक है। Thank you so much sir, thank you, thank you sir, thank you.